जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ साल 2024 में जो आखिरी चंद्र ग्रहण है वो कब लगने जा रहा है। संपूर्ण जानकारी जो है वो इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। साल का दूसरा चंद्र ग्रहण 18 सितंबर को लगने जा रहा है। वैसे तो यह आंशिक चंद्र ग्रहण होगा, लेकिन इसका जो प्रभाव है वो दुनिया भर में देखने को मिलेगा। यह चंद्र ग्रहण कुल 4 घंटे और 4 मिनट तक चलने वाला है। यह साल का आखिरी चंद्र ग्रहण है। 18 सितंबर को ये चंद्र ग्रहण जो है वो पड़ने जा रहा है और ये जो चंद्र ग्रहण है वो आंशिक चंद्र ग्रहण है। भारत में ये जो चंद्र ग्रहण है ये दिखाई नहीं देगा, इसका कोई भी असर भारत में दिखाई नहीं देगा, ना ही सूतक काल जो है वो मान्य होगा। ये जो चंद्र ग्रहण है वो यूरोप में, एशिया में, अफ्रीका में, उत्तरी अमेरिका में, दक्षिणी अमेरिका में, प्रशांत अटलांटिक और हिंद महासागर जो है वहाँ पर दिखाई देने वाला है। इस ग्रहण के दौरान चंद्रमा का एक छोटा हिस्सा ही गहरी छाया में प्रवेश करेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस चंद्र ग्रहण का कुछ राशियों के लोगों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। ऐसे में इस राशि के लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता है। चंद्र ग्रहण पर सूतक काल जो है वो 9 घंटे पहले ही शुरू हो जाता है और ग्रहण समाप्त होने पर जो सूतक है वो समाप्त होता है। साल 2024 में 4 ग्रहण जो हैं वो देखने को मिलेंगे, जिसमें से 2 सूर्य ग्रहण और 2 चंद्र ग्रहण होंगे। साल 2024 का पहला चंद्र ग्रहण 25 मार्च को होली के दिन लगा था। वहीं वहीं पर दूसरा चंद्र ग्रहण बुधवार को 18 सितंबर को लगने जा रहा है। इसके अलावा पहला सूर्य ग्रहण सोमवार को 8 अप्रैल को लगा था और दूसरा सूर्य ग्रहण बुधवार को 2 अक्टूबर को लगने जा रहा है। विशेष बात यह है कि दोनों ग्रहण के दिन समान ही हैं, यानी कि पहला चंद्र और सूर्य ग्रहण सोमवार को है, वहीं पे दूसरा चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण बुधवार को है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य और चंद्र ग्रहण का विशेष महत्व है। इस दौरान शुभ कार्य और पूजा पाठ करने की मनाही होती है। लापरवाही करने या बरतने से शारीरिक और मानसिक सेहत पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। 18 सितंबर को साल का आखिरी चंद्र ग्रहण जो है वो लगने जा रहा है। ये आंशिक चंद्र ग्रहण होगा और ये भारत में दिखाई नहीं देगा। ये यूरोप, एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, प्रशांत अटलांटिक, हिंद महासागर में दिखाई देगा। इस ग्रहण के दौरान चंद्रमा का एक हिस्सा, छोटा हिस्सा ही गहरी छाया में प्रवेश करेगा। चंद्र ग्रहण का जो समय है वो कब है, तो ज्योतिष गणना के अनुसार चंद्र ग्रहण का सूतक काल 9 घंटे पहले ही शुरू हो जाता है। इसके आधार पर 18 सितंबर को होने वाला चंद्र ग्रहण का जो सूतक काल है वो आमतौर पर 17 सितंबर की रात से ही शुरू होगा। चूँकि ये चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए सूतक काल लागू नहीं होगा। साल के इस दूसरे चंद्र ग्रहण पर भारत में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यह यूरोप, अफ्रीका और उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा। भारत के भारत में चंद्रमा 18 सितंबर को सुबह छः बज के छः मिनट पर अस्त होगा, जबकि ग्रहण सुबह छः बज के बारह मिनट से शुरू होगा। नतीजन ग्रहण शुरू होने तक चंद्रमा पहले ही अस्त हो चुका होगा, जिससे यह भारत में अदृश्य हो जाएगा। चंद्र ग्रहण पर जो महिलाएं मान लीजिए कि भारत की हैं और विदेशों में रह रही हैं, ऐसी महिलाओं को, जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको ध्यान देने की आवश्यकता है। जैसे उनको अपने पेट पर लाल रंग जो है या गेरू जो है वो ज़रूर लगाना चाहिए। जो भी खाने पीने के पदार्थ हैं उनमें कुश घास या तुलसी के पत्र डालना चाहिए। ग्रहण जो है वो उनको नहीं देखना चाहिए। साथ ही साथ ग्रहण का जो असर है वो समाप्त होने के बाद में दान पुण्य अवश्य रूप से निकालना चाहिए। मंदिर के जो कपाट हैं वो बंद कर देने चाहिए, मंदिर में पर्दा डाल देना चाहिए या आप कमरे में भगवान रखे हैं तो वो कमरा जो है वो बंद कर देना चाहिए। साथ ही साथ खाने पीने की जो भी सामग्री है उसमें तुलसी दल जो है वो अवश्य रूप से डालें या कुसा घास डालें। पानी इत्यादि जो भी है उसमें सब तुलसी दल ज़रूर डालें। अगर मान लीजिए पीने का जो पानी है उसको फैला दें, जब असर ख़त्म हो जाए उसके बाद नया पानी जो है वो भरना चाहिए। भोजन इत्यादि जो है वो वृद्ध को, गर्भवती महिलाओं को और बच्चों के लिए मनाही नहीं है। बाकी जो भी हैं वो इस टाइम पर सोएं नहीं, भोजन ना करें और जो पूजा पाठ है वो बिल्कुल भी ना करें, भगवान को स्पर्श ना करें। हाँ, माला जाप इत्यादि जो है वो कर सकते हैं। तो पहले ही बता दिया, फिर से बता दे रही हूँ कि ये भारत में मान्य नहीं है, विदेशों में मान्य है। तो जो भी भाई बहन भारत के विदेशों में रह रहे हैं उनको इसका असर जो है वो देखने को मिल सकता है, तो उनको सावधानी जो है वो बरतने की आवश्यकता है। 18 सितंबर को जो चंद्र ग्रहण है वो पड़ने जा रहा है, तो जो भी बहनें हैं या जो भी भाई बंधु हैं भारत के, उनको विदेशों में अगर वो रह रहे हैं तो उनको सावधानी ज़रूर बरतनी चाहिए। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।